नमस्कार गुड़ी की पोटली यूट्यूब में आपका हादिक स्वागत है इस समय आप देख रहे हैं यूट्यूब पर गुड़ी की पोटली आज में आपके लिए डिजाइन बॉर्डर का एक और डिजाइन लेकर आई हूँ इस डिजाइन का प्रियोग बच्चों की स्वेटर और लेडिस कार्डिगन पर ही किया जाता है जेंट स्वेटर पर इस बॉर्डर का प्रियोग नहीं किया जाता बनाने में बहुत असान है दो फंदों का डिजाइन है और दो सलाई का डिजाइन है दो के सेट में फंदे डाल प्लस एक फंदा जादा डालना है और ध्यान ये रखना है पहला फंदा भी हमारा सीधा होना चाहिए और आखरी फंदा भी हमारा सीधा होना चाहिए आये इससे बनाना शुरू करते हैं ये हमारा पहला फंदा है ये हम सीधा बुनेंगे धागा अपनी और करेंगे एक फंदा आगा दूसरी और करेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे इसी तरह से एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनते हुए हमने सारी सलाई ऐसे ही बुननी हैं डिजाइन बहुत अच्छा लगता है अगर आप चाहें तो इसका परियोग सारी स्वेटर पर भी कर सकते हैं आप देखें आखिर का फंदा हमें सीधा अमारा सीधा आना चाहिए अगर आखिर का फंदा सीधा नहीं आएगा तो हमारा डिजाइन खराब हो जाएगा आप देख सकते हैं आखिर का फंदा हमारा सीधा आया है दूसरी तरफ से भी हमको पहला फंदा सीधा ही लेना है सीधा लेकर एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा बनाते हुए सारी स्लाई को बनाना है इसी तरीके से बनाना है आखिर का फंदा हमारा सीधा आना चाहिए बस इसी बात का आपको हमीशा ध्यान रखना है फंदे डालते समय दो का सेट प्लस एक फंदा आपको ज्यादा रखना है तभी बॉर्डर ठीक आएगा वरना बॉर्डर का डिजाइन खराब हो जाएगा मैं आपको दिखाती हूँ आखिर का फंदा भी हमारा सीधा आएगा ये देखिए आखिर का फंदा भी हमारा सीधा है अब तो इस तरफ से भी शुरू करेंगे तो भी हमारा फंदा सीधा है सीधे से ही शुरू करना है डिजाइन हमारा इतना ही है डिजाइन बनकर बॉर्डर बनकर बहुत सुन्दर लगता है आप देख सकते है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, शेर करें अगर बहुत अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें जल्दे ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ गुड़ी की पोटली में तब तक के लिए देखते रहिए गुड़ी की पोटली नमस्कार धन्यवाद